Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं प्रत्येक टॉपिक से उस सभी क्वेश्चनों को टॉपिक वाइज मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूं, चाहे वो K V S, N V S, T G T, P G T, L T, Jharkhand, Rajasthan किसी भी स्टेट की हो, उन सब में क्वेश्चन को छाट करके टॉपिक वाइज क्वेश्चंस को आपके सामने वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रख रही हूँ, जो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। सभी क्वेश्चनों को ध्यान से देखिएगा दोस्तों। पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास जाता रहेगा। तो दोस्तों यह सीरीज नंबर सेवन है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सीरीज। पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि एक ग्राम प्रोटीन बराबर होता है, एक ग्राम प्रोटीन बराबर होता है, तो इसका सही आंसर है चार कैलोरी। कितना होता है दोस्तों? फोर पॉइंट वन होता है, बट यहाँ पे चार ही दिया है, तो यहाँ पे चार ऑप्शन, चार कैलोरी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो एक ग्राम प्रोटीन बराबर कितना होता है? फोर पॉइंट वन कैलोरी। अगर यही भी पूछेगा एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट बराबर होता है फोर पॉइंट वन कैलोरी, ये भी रहेगा प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट। जब वसा पूछेगा कि एक ग्राम वसा कितने ग्राम ऊर्जा उत्पन्न होती है एक ग्राम वसा से, तो आपका nine point one calorie, nine point one calorie. तो दोस्तों जो प्रोटीन होता है, प्रोटीन मुख्यतः पॉलीपेप्टाइड्स होता है। प्रोटीन का निर्माण अमीनो अम्लों से मिलकर होता है। अमीनो अम्ल एक दूसरे से पेप्टाइड बंध द्वारा जुड़े रहते हैं। प्रोटीन त्वचा, प्रोटीन जो होता है त्वचा, रक्त, मांसपेशियों, हड्डियों आदि कोशिकाओं के विकास के लिए आवश्यक होता है। हमारे कोशिकाओं के टूट फूट को ये मरम्मत करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि वसा का प्रति ग्राम शरीर को कितनी कैलोरी प्रदान करता है? प्रति ग्राम वसा हमारे शरीर को कितनी कैलोरी प्रदान करता है? तो इसमें कौन सही रहेगा? Option number C is the correct answer. Nine calorie यहाँ पे दिया हुआ है, एग्जैक्ट होता है आपका नाइन पॉइंट वन कैलोरी, ठीक है। तो option number C is the correct answer. A L T grade दो हज़ार अठारह का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि एक ग्राम शरीर में एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट से कितने ग्राम ऊर्जा उत्पन्न होती है? तो अभी मैंने तुरंत बताया है फोर पॉइंट वन कैलोरी ऊर्जा उत्पन्न होती है, यहाँ पे फोर पॉइंट टू दिया है, तो option number C is the correct answer. Next question है कि V O two max, V O two max में सुधार लाया जा सकता है कैसे?
वीओ टू मैक्स में वीओ टू मैक्स क्या होता है दोस्तों? वीओ टू मैक्स का मतलब होता है अधिकतम ऑक्सीजन ग्रहण करने की क्षमता को ही हम वीओ टू मैक्स कहते हैं। जब हम व्यायाम करते करते एक ऐसे स्टेज पे आ जाते हैं कि वो उस समय अत्यधिक थकावट महसूस होता है, उस समय हम जोर जोर से सांस लेकर के अत्यधिक ऑक्सीजन को ग्रहण करते हैं। तो अत्यधिक ऑक्सीजन ग्रहण करने की क्षमता को ही हम कहते हैं वीओ टू मैक्स। दोस्तों क्वेश्चन क्या है कि वीओ टू मैक्स में सुधार लाया जा सकता है, कैसे सुधार लाया जा सकता है, कैसे हम मेरे में अधिकतम ऑक्सीजन ग्रहण करने की क्षमता विकसित होगी? तो option number A correct answer, व्यायाम द्वारा। हम व्यायाम द्वारा, एक्सरसाइज द्वारा ही हम वीओ टू मैक्स में सुधार ला सकते हैं। दोस्तों यहाँ आशा है एरोबिक्स। एरोबिक्स से आशा ऐसे व्यायाम से है जिसे करने से शरीर में ऑक्सीजन की आवश्यकता बढ़ जाती है, जैसे कि तेज चलना, दौड़ना, जॉगिंग करना, नृत्य करना, साइकिल चलाना, कैलिस्थेनिक व्यायाम करना, तैराकी आदि एरोबिक्स व्यायाम में सम्मिलित होते हैं। इन व्यायामों द्वारा अधिकतम ऑक्सीजन ग्रहण क्षमता यानी वी ओ टू मैक्स में सुधार आता है। आप ध्यान में रखिएगा, मैंने क्या बोला कि तेज चलना, दौड़ना, जॉगिंग, नृत्य, साइकिलिंग, कैलिस्थेनिक, तैराकी, ये सब किस में आते हैं? एरोबिक व्यायाम में आते हैं। एरोबिक व्यायाम का मतलब दोस्तों कि लंबे समय की क्रिया, इसमें ऑक्सीजन की उपस्थिति में व्यायाम किया जाता है। जबकि अनएरोबिक व्यायाम में क्या होता है कि ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में कम समय की, छोटे समय की क्रियाएं होती हैं। इसको आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि आर ई आर को चय अपचय के लिए इस्तेमाल वसा और कार्बोहाइड्रेट के प्रतिशत को निर्धारित करने के लिए प्रयोग किया जाता है। आर ई आर का प्रयोग किसमें किया जाता है? चय अपचय के लिए जो इस्तेमाल वसा और कार्बोहाइड्रेट होता है उसके प्रतिशत को निर्धारित करने के लिए आर ई आर का प्रयोग किया जाता है। तो इसमें आर ई आर का पूर्ण रूप क्या है, उसका फुल फॉर्म क्या है? तो option number A is the correct answer, respiratory exchange ratio इसका फुल फॉर्म होता है। और ई का फुल फॉर्म क्या होता है? रिस्पिरेटरी एक्सचेंज रेशियो इसका फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लैक्टिक अम्ल का उत, उप उत्पाद है। लैक्टिक अम्ल का उप उत्पाद क्या है दोस्तों? जैसा कि दो प्रकार की क्रियाएं होती हैं, अवायवीय और वायवीय। एक ऑक्सीजन की उपस्थिति में, एक ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ऊर्जा का क्षारण होता है। तो जो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ऊर्जा का क्षारण होता है उसमें आपका लैक उसका अंतिम उत्पाद होता है लैक्टिक अम्ल। तो इसका सही आंसर होगा option number D is the correct answer, अवायवीय उपापचय। कैसे होता है, कैसे लैक्टिक लैक्टिक अम्ल जमता है अवायवीय उपापचय में या अवायवीय या अनएरोबिक क्रियाओं में? जैसे कि सक्रिय शारीरिक कार्य या व्यायाम के समय पेशियों में ऊर्जा का व्यय बहुत बढ़ जाता है, यानी ऊर्जा का जो खपत होता है बहुत बढ़ जाता है जब हम व्यायाम करते हैं। जैसे ग्लूकोज का जो जारण होता है वो तीव्र होने लगता है, जो ग्लूकोज का जारण होता है ऊर्जा में जो कन्वर्ट होता है जल्दी जल्दी वो ऊर्जा में कन्वर्ट होने लगता है। परंतु जो फेफड़े, जबकि ग्लूकोज को या ऊर्जा में कन्वर्ट होने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, तो जो फेफड़े होते हैं इसके लिए आवश्यक ऑक्सीजन की पूर्ति नहीं कर पाते। अतः अवायवीय उपापचय के फलस्वरूप ग्लूकोज के अधूरे जारण से, तो ग्लूकोज का अधूरे जारण हो पाता है, पूर्ण रूप से जारण नहीं हो पाता है, इसलिए तंतुओं में लैक्टिक अम्ल बनने लगता है, जिससे मुझे थकावट होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिए गए विकल्पों में से सही कोड चुने। सांस द्वारा अंदर खींची गई वायु के शरीर में प्रवेश करने का सही अनुक्रम क्या है, सही क्रम क्या है? सबसे पहले कहाँ से स्टार्ट होता है दोस्तों? जैसा कि यहाँ ऑप्शन दिया है नाक, फेफड़े, हृदय, कोशिकाएं, तो इसका सही जोड़ा क्या होगा? किस क्रम में हमारा हम सांस ग्रहण करते हैं तो अंदर जाता है वायु? सबसे पहले नाक में आता है, फिर फेफड़े में जाता है, फिर हृदय में जाता है, वहां एक्सचेंज होता है फेफड़े से कार्बन डाइऑक्साइड, हृदय से जो पल्मोनरी धमनी होती है वो फेफड़े में आकर के कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकाल देता है और फेफड़े से, फेफड़े के एल्वियोलाई से जो रक्त का आरबीसी का हीमोग्लोबिन होता है वो ऑक्सीजन को ग्रहण कर लेता है और वहां ऑक्सीजन को ग्रहण करके हृदय से फिर चला जाता है कोशिकाओं में, और वहां पे कोशिकाओं में और फिर समस्त शरीर को यह ऑक्सीजन की आपूर्ति करता है। तो यह सही क्रम होगा, पहले नाक, फिर फेफड़े, फिर हृदय, फिर कोशिकाएं, फिर कोशिकाएं। तो option number C is the correct answer. Next question है दोस्तों कि श्वसन नलिका के अंगों को सही क्रम में लिखें। यहाँ भी आपको सही क्रम दर्शाना है, तो सही क्रम क्या होगा? पहले नासिका, फिर फेरिंग्स यानी कि जो ग्रसनी होता है, फिर लैरिंग्स यानी कंठ, उसके बाद फेफड़े के अंदर जो एल्वियोलाई होता है वहां पे पहुंचेगा। तो इसका option number A is the correct answer. Next question है दोस्तों कि फेफड़ों की पालियों को हृदय द्वारा, फेफड़े की पालियों को किसके द्वारा अलग-अलग पालियों में विभाजित किया जाता है? जैसा कि दोस्तों जो ट्रैकिया होता है, श्वास नली होता है, वो फेफड़ों में जा करके जाता है तो उसको हम ब्रांची बोलते हैं, श्वसनी बोलते हैं। और वही श्वसनी दाएं फेफड़ों में तीन भागों में एंड बाएं फेफड़े में दो भागों में अलग-अलग पालियों में विभाजित हो जाता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? श्वसनी, option number A is the correct answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्वसन तंत्र एक किस्म की ट्यूब होती है जो बेलनाकार होती है और इसे श्वास नली भी कहते हैं। तो किसको कहते हैं? जैसा कि आप सबको पता है, ट्रैकिया। ट्रैकिया जिसे श्वास नली बोलते हैं। दोस्तों स्वसन तंत्र से संबंधित महत्वपूर्ण अंग कौन कौन से है? सबसे पहले हम सांस लेते हैं तो नाक में जाता है, फिर ग्रसनिका यानी कि फेरिंग्स में जाता है, फिर लैरिंग्स यानी कंठ के पास जाता है, उसके बाद ट्रैकिया यानी श्वास नली में जाता है, फिर वो वायु नलियों में विभक्त हो जाता है ब्रांची में, ठीक। उसके बाद आपका एल्वोलाई में जाता है, एल्वोलाई से हृदय में जाता है, हृदय से कोशिकाओं में जाता है। इस प्रकार कोशिका, कोशिकी श्वसन एंड बाह्य श्वसन संपन्न होता है। बाह्य श्वसन में फेफड़ों में श्वसन होता है और आंतरिक श्वसन में कोशिका में श्वसन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस तरह के कार्य में प्रति घंटे सबसे ज्यादा मात्रा में कैलोरी की खपत होती है? किस प्रकार के कार्य में? इसका आंसर आप सोच के दीजिएगा दोस्तों। मैं कई बार आपको एरोबिक एनएरोबिक क्रियाओं के बारे में बता चुकी हूँ, यानी कि वायवीय अनवायवीय। तो इसका आंसर आपको सही आंसर देना होगा कि किस तरह के कार्य में प्रति घंटे सबसे ज्यादा मात्रा में कैलोरी की खपत होती है। तो इसमें ऑप्शन है दौड़ना, फिर है सामान्य कसरत लगातार, सी है लॉन टेनिस एकल खेलना, और डी है तैराकी मध्यम चाल से। तो इसमें से किसमें प्रति घंटे सबसे ज्यादा मात्रा में कैलोरी की खपत होगी दोस्तों? तो यहाँ पे option number A is the correct answer, दौड़ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक स्वस्थ वयस्क व्यक्ति एक दिन में कितनी बार श्वास लेता है? तो इसका सही आंसर होगा option number D is the correct answer, 16 से 20 बार। 16 से 20 बार श्वसन लेता है। जबकि दोस्तों अगर वो प्रशिक्षित खिलाड़ी होता है या प्रशिक्षित व्यक्ति होता है तो उसका 8 से 10 बार श्वसन दर होता है, क्योंकि श्वसन दर जितना कम होगा आपका कैपेसिटी उतना ही अच्छा हो, माना जाता है। तो आप अगर प्रशिक्षित हो जाएंगे या रोज अभ्यास कर रहे हैं या व्यायाम कर रहे हैं तो आपका श्वसन दर घट करके 8 से 10 बार हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइपोक्सिया में सबसे कम ऑक्सीजन पहुंचता है। हाइपोक्सिया में सबसे कम ऑक्सीजन कहाँ पहुंचता है? हमारे टिश्यू में। हाइपोक्सिया नामक बीमारी में शरीर के विभिन्न अंगों में यानी ऊतकों तक ऑक्सीजन की उपलब्धता एवं पहुंच कम हो जाती है, जिससे कोशिकाओं की मृत्यु हो जाती है या उन्हें गंभीर नुकसान पहुंचता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त एवं ऊतक के बीच गैस का विनिमय कहलाता है। यानी यहाँ भी आपको सही आंसर देना होगा दोस्तों।
मैंने कई बार बता चुकी हूँ कि आंतरिक श्वसन एंड बाह्य श्वसन क्या होता है, इसमें किसमें श्वसन होता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन है कि रक्त एवं ऊतक के बीच गैस का विनिमय कहलाता है। रक्त और ऊतक के बीच गैस का विनिमय क्या कहलाता है? आंतरिक श्वसन। यही पूछता है कि फेफड़ों में श्वसन क्या कहलाता है, तो बाह्य श्वसन। जब फेफड़ों से ऑक्सीजन को आरबीसी का हीमोग्लोबिन ग्रहण करके कोशिकाओं तक ऑक्सीजन को पहुंचाता है, वो आंतरिक श्वसन हो जाता है। और फेफड़ों में श्वसन बाह्य श्वसन होता है, इसको आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कठिन व्यायाम के दौरान थकान होने का प्रमुख कारण है। जैसा कि आप सबको पता है, इसका सही आंसर है लैक्टिक अम्ल का बनना। जैसा कि कठिन व्यायाम करते हैं हम तो थकान होने का प्रमुख कारण लैक्टिक अम्ल या दुग्धाम्ल होता है, क्योंकि शरीर में कार्य संपादन हेतु शक्ति ग्लाइकोजन नामक पदार्थ से प्राप्त होती है। यानी ग्लाइकोजन कहाँ से बनता है? जो हम ग्लूकोज लेते हैं, कार्बोहाइड्रेट लेते हैं, वही ग्लूकोज में हमारे कन्वर्ट होकर के शरीर में ऊर्जा प्रदान करता है। और जो अतिरिक्त ऊर्जा होता है उसको ग्लाइकोजन के रूप में हमारे पेशियों और यकृत में जमा होता है। जब हम कार्य करते हैं या उस समय वह ग्लाइकोजन ग्लूकोज में कन्वर्ट होकर के हमें ऊर्जा प्रदान करता है। तो शक्ति ग्लाइकोजन नामक पदार्थ से प्राप्त होती है। कार्य या व्यायाम की निरंतरता से ग्लाइकोजन का परिवर्तन लैक्टिक अम्ल के रूप में होने लगता है, जिससे मांसपेशियां सिकुड़ने लगती हैं। मांसपेशियों को सिकुड़ने से ऑक्सीजन की आपूर्ति प्रभावित होती है और खिलाड़ी में थकान का अनुभव होने लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्वास लेते समय हमारे फेफड़ों के अंदर का दबाव क्या होगा? पहले बढ़ेगा फिर घटेगा, कि घटता है कि बढ़ता है, कि इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों कि श्वास लेते समय हमारे फेफड़ों के अंदर का दबाव जो है वो घटता है, जबकि यही पे पूछेगा कि श्वास छोड़ते समय फेफड़ों के अंदर का दबाव क्या होगा, बढ़ेगा। इसको हम समझाते हैं दोस्तों, आपको समझ में आ जाएगा कि जैसे श्वास लेते समय जब हम इंस्पायरेशन करते हैं, श्वास खींचते हैं अंदर, तो हमारे फेफड़े का जो आयतन होता है बढ़ जाता है और वहाँ फेफड़े का जो दबाव होता है वो घट जाता है। कैसे? कि जब हम, जब अंदर जो इंटरकॉस्टल मसल्स होती है वो फैलती है, तो जो डायफ्राम जिस पर हमारा फेफड़ा सधा होता है तो डायफ्राम नीचे जाता है। जब डायफ्राम नीचे जाता है तो जो हमारा वक्ष गुहा होता है, प्लूरा गुहा होता है, उसका आयतन जो है वो बढ़ जाता है। परिणाम स्वरूप फेफड़े का भी आयतन बढ़ जाता है। और जब फेफड़े का आयतन बढ़ता है तो फेफड़े में वायु का दबाव जो होता है वह वायुमंडल से, जो बाहर का वातावरण का वायुमंडल है उससे फेफड़ों में वायु का दबाव एक से तीन एम एम एच जी कम हो जाता है। तो होता क्या है कि वायुमंडल से हमारे फेफड़े का जो वायु दाब है एक से तीन एम एम एच जी कम हो गया। तो होता क्या है कि जो वायु है या तो गैस है वो हमेशा उच्च दाब से निम्न दाब की ओर आता है, तो बाहर उच्च दाब हो जाता है और हमारे फेफड़े के अंदर निम्न दाब हो जाता है, दबाव कम होता है। तो जो वायु होती है वो बाहर से अंदर की तरफ प्रवेश करने लगती है। तो इसी प्रकार यह श्वास लेते समय हमारे फेफड़ों में अंदर का दबाव जो है वो घटता है, अगर छोड़ेंगे तो दबाव घटेगा, बढ़ेगा। तो इसका श्वास लेते समय वक्ष गुहा का आयतन बढ़ जाता है, जैसे कि हमने बताया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऑक्सीजन कर्ज शब्द का आविष्कार किया था, किसने किया था ऑक्सीजन कर्ज? ए वी हिल ने। इसका सही आंसर है ए वी हिल ने ऑक्सीजन कर्ज यानी कि ऑक्सीजन डेप्ट, जिसे ऑक्सीजन कर्ज कहा जाता है, उसका आविष्कार किया था। ये होता क्या है कि सक्रिय शारीरिक कार्य या व्यायाम के समय पेशियों में ऊर्जा का व्यय बहुत बढ़ जाता है और अधिकांश एटीपी जो है एडीपी में कन्वर्ट हो जाता है, बदल जाता है। अतः ग्लूकोज का तीव्र रूप से जारण होने लगता है, परंतु फेफड़े इसके लिए जो आवश्यक ऑक्सीजन की पूर्ति होती है उस ऑक्सीजन की पूर्ति नहीं कर पाते हैं और इसी के फलस्वरूप ग्लूकोज के अधूरे जारण से, इसके फलस्वरूप ऑक्सीजन की जब पूर्ति नहीं कर पाता है आवश्यकता के मुताबिक, तो ग्लूकोज का जो जारण होता है वो अधूरा हो जाता है। इसी से पेशी तंतुओं में लैक्टिक अम्ल जमा होने लगता है और व्यक्ति का जो सांस होता है फूलने लगता है। और इसी ऑक्सीजन, इसी को ही हम ऑक्सीजन डेप्ट यानी ऑक्सीजन ऋण कहते हैं। और इसी का आविष्कार किए थे ए वी हिल ने 1922 में। जैसे दोस्तों हम दौड़, दौड़ने जब दौड़ते हैं तो एकाएक सांस फूलने लगता है। उस समय क्या होता है कि जो हमारे मेरे में जो ग्लूकोज का जारण हो रहा है बहुत तेजी से होने लगता है और हम मेरे हमारा फेफड़ा जो है उसको ऑक्सीजन पूर्ति नहीं कर पाता है, तो ग्लूकोज का पूर्ण जारण नहीं हो पाता है, जिससे हम उस ऑक्सीजन की पूर्ति करने के लिए तेजी से हाँफने लगते हैं और तेजी तेजी सांस लेने लगते हैं। इसी को ऑक्सीजन रेट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऑक्सीजन ऋण को कैसे परिभाषित किया गया है। चार ऑप्शन है, इसमें सही ऑप्शन बताइए। तो ऑक्सीजन ऋण को कैसे परिभाषित किया गया है, तो इसका सही आंसर है कि वह अतिरिक्त ऑक्सीजन जिसे जोरदार व्यायाम के बाद सभी प्रणालियों को अपने सामान्य अवस्था में पुनर्स्थापित करने के लिए शरीर में लेना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जैसा कि नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अधिक ऊंचाई पर जहां वायुमंडलीय दबाव आधा है वहां क्या होगा? सही ऑप्शन है फेफड़ों में फेफड़ों संबंधी वेंटिलेशन बढ़ जाता है। जब अधिक ऊंचाई पर जहां वायुमंडलीय दबाव आधा होता है वहां फेफड़ों संबंधी जो वेंटिलेशन होता है वो बढ़ जाता है। तो दोस्तों स्वसन तंत्र से जितने भी क्वेश्चंस आए थे यहाँ पे उसका सेशन समाप्त होता है। एंड दोस्तों आई होप कि प्रत्येक क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आता होगा। एंड दोस्तों आपको कैसा समझ में आता है, समझाने का तरीका कैसा है और ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। एंड दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर भी किया कीजिए जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, जिससे आपके लिए मैं रोज़ के रोज़ वीडियो ला सकूं। एंड दोस्तों जितने भी टॉपिक्स हैं उन सभी के टॉपिक में एक एक करके मैं वीडियो लाऊंगी एंड सभी क्वेश्चंस का एक्सप्लेन करके आपको बता रही हूँ दोस्तों, जिससे आपको उस क्वेश्चन की संपूर्ण जानकारी हो जाए। जिस भी क्वेश्चन को आप पढ़ रहे हैं उससे रिलेटेड और क्वेश्चन आए तो उसका भी आंसर आप दे सके, इसलिए मैं पूरा एक्सप्लेन करके बता रही हूँ। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट सीरीज में, नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।